हलो एवरीवन वेलकम टू दाय स्टडी कॉंसेट एमपी जी के की एमसी की स्रीज में आपका फिर्श्य स्वागत है मद्यप्रदेश जी के पर अधारित यह 48 वा वीडियो में लेके आया हूं और लगातार यह स्रीज चल रही है 47 वीडियो मैं अल्रेडी अपलोड कर चुका ह हूं जो कि मद्यप्रदेश जी के पर चल रही है यह स्रीज और हर वीडियो में 25 कॉसेंस का कंप्लीट एनिलेसिस लेके आया हूं जो कि मद्यप्रदेश जी के पर कंप्लीट आधारित है और MPPSC, MPSI, मद्यप्रदेश कॉंस्टिबल, पटवारी और जेल पर इन सभी सबी एक्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं लगातार मेरी इस सीरी से जोले रहे हैं और लगातार सीरी देखने के लिए मेरा चैनल स्टडी कॉंसेट सब्सक्राइब कर लें वो भी all notification के साथ में all का जो radio बटन है वो आपको क्लिक करना है देन उसके बाद मैं आप subscribe का बटन क्लि करना है देन उसके बाद में वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें जिससे कि अन्य वो सारे विद्यारती जो कि MPGK पढ़ना चाहते हैं समझना चाहते हैं complete analysis के साथ में हर जीके का जो question है वो मैं इसमें cover करने की पूरी कोशिस कर रहा हूं क्योंकि यह सीरी लगात को पूरा अध्यन मिलेगा जो कि मैं complete कर चुका हूं कुछ parts को तो चलिए शुरू करता हूं यह 48 वीडियो जिसमें कि अगले 25 questions complete analysis के साथ में topic wise मैंने cover कि हैं पूरे topic पर एक single topic पर आपको पूरे questions मिलने वाले हैं तो चलिए शुरू करता हूं वीडियो को अन तक आप जरू केनर है वह topic है तो पूरा टॉपिक पर एक एक question आपके cover होने वाले हैं तो वीडियो को आप देखेएगा वीडियो को like और share जरूर कि दिए मद्रप्रदेश का पहला ताव विद्यूद केनर कौन सा है सबसे पहले मद्रप्रदेश में कौन सा ताव विद्दूद केनर से पहला ताविद्यूत के अंदर है जो कि 1953 में स्टैब्लिश किया गया था और ये कहां पर किया गया था ये किया गया था बुरहानपूर में बुरहानपूर जो कि मद्द प्रदिश के दक्षनी जिला कहलाता है बुरहानपूर के पास में नेपानगर में नेपानगर में जो कागज का कार खाना इस्तापित किया गया है ठीक है ना उसके लिए यहाँ पर कागज की मील है यहाँ पर वो काफी पुरानी है तो उसके लिए पावर सप्लाई के लिए यहाँ पर यहाँ पर यह चाननी ताप विद्यूत के अंदर इस्तापित किया गया था जो कि सबसे पहल मद्रप्रदिस का ताप विद्यूत केंद्र है 1953 में इसको स्टैबलिस किया गया था ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं लीजी आगे second question आपके सामने निम्न ताप विद्यूत केंद्रों में सारवदिक विद्यूत उत्पादन की चमता किसकी है कौन सा ताप विद्यूत केंद्र है यहाँ पर की सबसे अधिक विद्यूत उत्पादन किया जाता है चांदनी पेंच अमरकंटक या फिर विंद्या चल तो इसका सही जो आंसर है वो कौन सा है which one is the correct आंसर तो इसका जो सही उत्तर है वो है विद्या चल ताप विद्यूत केंद्र जो की एंटी पीसी के होता है तो विंद्या चल में होता है ठीक है और सबसे कम विद्यूत जो होता है ताप विद्यूत प्रविजना में जो विजली का उत्पादन होता है वो चांदनी में होता है सिर्फ 17 मेगावाट विजली की उत्पादन यहाँ पर किया जाता है ठीक है तो चलिए आगे पर चम्मल नदी पर बनाया है ये ये भी आपको clear होना चाहिए तो बताइए इसमें से कौन सा option सही है आ, बा, सा या फिर दा तो इसका सभी विकल्पे वो कौन सा है तो वो है मंसौर मंसौर जो जिला है वहाँ पर है ये गांदी सागर जल विद्यूत केंदर और ये चम्मल न 15 मेगावार्ड विजली का उत्पादन किया या रहा है मंसौर कहां है ये किस संभाग के अंतरगत आता है ये तो ये आता है उज्जेन संभाग के अंतरगत ये आपको बिल्कुल पता होना चाहिए कि किस संभाग में कौन-कौन से जिले आते हैं ठीक है clear हो गया ये और ये चंबल नदी पर बना है ये मैं आपको बता चुका हूँ और चंबल नदी का उत्पादन के लिए तीन बांध बने है और उसका पानी बेराज द्वारा राजिस्तान और मद्प्रदेश की सचाई के लिए उप्योग में लाया जाता है बताईए बेतवा पर बने हैं सोन पर चंबल पर या पर तापती नदी पर तो इसका जो सही विकल्प है वो है चंबल चंबल नदी पर तीन बांध बनाकर यहां पर विद्युत उत्पादन किया जा रहा है जल विद्युत जो उत्पादन है वो चंबल नदी पर तीन बांध बनाकर बना किया जा रहा है एक बां होना चाहिए आपको क्योंकि ये questions बिल्कूल बनते हैं राना प्रताप सागरबान जो कि राजिस्तान में बना है और दूर तीसरा बान वो भी राजिस्तान में है जिसका नाम है जवहार सागरबान ठीक है ये पूरे clear होने चाहिए ये तीन बान से विद्यूत परियोजना किया जा रहा है ठीक है जो कि राजिस्तान और मद्रदेश की संयुक्त परिवजना है जो कि 50-50 परसेंट ठीक है ना 50-50 परसेंट क्या विल्कुल यहां पर sharing होती है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला question आ गया सरदार सरोबर विद्यूत उत्पादन सरदार सरोबर ज किया जा रहा है वो उसमें मद्रदेश का कितना हिस्सा है देखिए बहुत ही important है यह आपके लिए क्योंकि शेरिंग वैसे जरूर आते हैं एक्जाम में तो बताइए कौन सा है आ बासा या फिर्दा तो इसका जो सही विकल्प है मद्रदेश की जो शेरिंग हिस्सा है उसमे वो है 57% मद्रदेश की हिस्सेदारी सरदार सरोवरबांद पर जो विद्वत परोजना चल रही है उसमें सबसे अधिक है क्योंकि मद्रदेश से ही ये सरदार सरोवरबांद किस नदी पर बनाए सबसे पहले तो यह समझना है तो वो है नर्बदा नदी पर और नर्बदा न आधी नदी कहां बहती है? वो बहती है मद्र प्रदेश में इसलिए जहाँ पर सबसे ज़ादा नदी का ब्हाँ को Ses З्यारिंग उस ही राज्यकों मिलती है तो इसमें मद्रप्रदेश की sharing जादा है जैसे कि इसमें लिखा हुआ है 57% जो sharing है वो मद्रप्रदेश की है उसके बाद में फिर गुजरात और महाराश्ट कोष्ट में sharing मिलती है विद्यूत परयुजना में ध्यान रखेगा इसमें सचाई परयुजना में एक राज और सामि तो इसमें गुजरात की sharing कितनी है वो भी समझ लेजिए तो वो है 27% गुजरात को जो बिजली उत्पादन में sharing मिलती है वो 27% मिलती है गुजरात को यह आपको पता होना चाहिए और बाकी का जो हिस्सा बचा वो बचा कितना 16% जो की महाराश्ट के हिस्से में आता है ठीक ह तो इस तरीके से यह बिजली उत्पादन की sharing है वो डिवाइड है 57% जो है वो मद्य प्रदेश को मिलती है 27% गुजरात को मिलती है और 16% जो है वो महाराश्ट को मिलती है यह नरवदा नदी पर बना हुआ सबसे बड़ा और सबसे आखिर में ठीक है ना सबसे आखिर में य यह गुजरात में ठीक है ना यह बांद इस्तापित किया गया है और इस सरदार सरुबर बांद के पास में ही गुजरात में statue of unity सरदार बल्ला भाय पटेल की जो प्रतिमा है वो statue यहाँ पर निर्मित की गई है जो की world की सबसे highest प्रतिमा है ठीक है सबसे उंची प्रतिमा य आपको और इसमें राजिस्तान पो जल जल दिया जाता है पानी दिया जाता है सिचाई परज़ना के लिए से ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं आगे जाने से पहले मैं आपको पताना चाहूंगा अनेकेडमी के बारे में अगर आप MPPSC और MPP पुलिस की तयारी कर रहे हैं तो अनेकेडमी आपके लिए लाया है फ्री टेस्ट आईए जानते हैं ये कौन-कौन से टेस्ट है और आप इनको देकर अपनी तयारी को कैसे मजबूत कर सकते हैं यह टेस्ट दे सकते हैं वो भी फ्री में जो भी बच्चे MPPSC की तयारी कर रहे हैं उसके लिए अनेकेडमी लाया है चेंपियन सिर्फ टेस्ट रिज यह है टेस्ट सिर्फ आपकी तयारी पूरी नहीं कराएगा उसके साथ साथ मौका देगा अनेकेडमी का एक मन्त का फ्री सब्सक्रिप्शन जीतने का बस आपको टॉप थ्री में आना है और किसी भी एक्जाम को पास करना है जो बच्चे MPP पुलिस और MPSI की तयारी कर रहे हैं उनको भी निरास होने की जरूरत नहीं है आपके लिए भी similar opportunity है आज ही हिस्सा लीजिए और अपनी तयारी को मजबूत करें पायमो का अनेकेडमी क के subscription जीतने का आईए आप जान लेते हैं अनकेडमी के प्लस वेचिस के बारे में जो आपकी जरूरत की हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट हैं जी हां अब अनकेडमी के साथ अपने preparation की जरूरत के अनुसार batch join कर सकते हैं और अपनी MPPSC prelims में selection पक्की कर सकते हैं यह सारे वेच बच्चे MPPSC prelims 2020 की तैयारी कर रहे हैं ध्यान से सुनिए आपकी तैयारी के लिए अनकेडमी ने लांच किया है एचीवर बैच जिसमें आपको MPPSC का complete mark दर्सन मिलेगा वो भी MPPSC के top educators से यह बैच 18 फरवरी से सुरू हो चुका है अब भी भी देरी नहीं हुई है आज ही ज description box में डाल दिया है वहाँ से आप click करके join कर सकते हैं जो बच्चे MPPSC prelims and men's 2020 की तैयारी English medium में कर रहे हैं वो ध्यान से सुनिए आपकी तैयारी के लिए अनकेडमी ने लांच किया है foundation badge जिसमें आपको MPPSC का complete mark दर्सन मिलेगा वो भी MPPSC के top educators से यह badge 18 फरवरी से सुरू हो है अभी देरी नहीं हुई है इसे आप join कर सकते हैं इसका भी link मैंने वीडियो के description box में डाल दिया है वहाँ से आप click करके इस post को join कर सकते हैं जो बच्चे MPPSC prelims and men's 2020 की तैयारी हिंदी में कर रहे हैं वो भी ध्यान से सुनिए आपके लिए अनकेडमी ने लांच किया है लक 2019 फरवरी से सुरू हो चुका है अभी भी देरी नहीं हुई है आप इसको join कर सकते हैं इसका भी link मैंने वीडियो के description box में डाल दिया है अनकेडमी में इंडिया के top educators आपको पढ़ाते हैं तो आज ही join करें देरी किस बात की है और अपना लक्ष हासिल करें और जब आप join करे मत भूलिएगा जैसे ही आप मेरा code यूज करेंगे instant 10% का discount मिलेगा मेरा referral code है हरदयाल कुषवा जो की capital letter में लिखा हुआ है तो जल्द ही इस offer का फायदा उठाईए आखरी कुछ दिन ही sales रह गए हैं 1st March से ये discount 10% से घटकर 5% हो जाएगा तो आज ही subscribe करें और मेरा referral code लगा मत भूलिएगा जैसे कि मैंने बताया आपको मेरा referral code है capital letter में जो आपको लिखा हुआ हरदयाल कुषवा अगला प्रसना आगे आपके सामने सत्पुड़ा ताप विद्यूत के अंदर कहां परिस्तित है वीर सिंग उमरिया अमर्का अनुपूर पाथर कीड़ा बैतुल या पिर बिलन सिंग रोली इसका सई विकल्प क्या है तो इसका सई विकल्प है पाथर कीड़ा बैतुल बैतुल में इस्तिर है ये सत्पुड़ा ताप विद्यूत के अंदर ठीके न और ये इस पर जो नदी है वो पुंसी किस नदी का पाने यहां पर सप्लाई होता है ताप तव नदी का उदकम कहां से हैं यह महादेव शेना से याद रखेंगा महादेव-सेनी जो की सत्पुढरा-सेनी की अंतरगत पा संद में, पचंगाबाद में चली आगे बढ़ते हैं अगला प्रसना आ गया मद्रप्रदेश में गैस आधारित पहला विद्यूद ग्रह कहां इस्तापित किया गया है भांडेर इंदोर जमगोदर्नी या फिर उमरिया तो इसका यह सही विकल्प है वो कौन सा है तो इसका सही विकल्प है भांडेर भांडेर यह कहां पर है यह भ संभाग में और सभब सब्सक्राइब द City से यो कि पूरी प्लेइस उसमें आपको मिल जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रसंदू आगए मदेप्रदीस वर्त्मान में मदेप्रदीस की जो उड़ा राजधानी है वो किसको कहा जाता है सीधी सिंगरोली अमरकंटक या कटनी देखिए सिंगरोली जो है वो मद्रप्रदेश की उड़जा राजधानी कहलाती है क्यों कहलाती है क्योंकि जितने भी ताव विद्यूत के अंदर है सबसे अधिक ताव विद्यूत के अंदर कहां इस्तापित किये गए हैं वो किये गए हैं सिंगरोली में क्यों क्योंक से बहुत सारे ताबित्युत केंद्र है इस कारण से इसको मद्य प्रदिश की उर्जा की राजदानी इसको कहते हैं और यहाँ पर बिट्यूमिनस केटेगरी का जो सेकंड केटेगरी कहलाती है कोईले में वो कोईला यहाँ पर पाया जाता है और पूरी सिंग्रोली में धाई हजार जैसे कि मैंने आपको पिछली वीडियो में कई अवर बताया है धाई हजार स्कौायर वर जिंडुमीटर का जो चेत्र है वहां पर कोईले का चेत्र कहलाता है यहाँ पर तीक है यहाँ पर कोईला प्राप्ट होता है चलिए आगे बढ़ते हैं सामने अगला प्रस्ट प्रेज की उड़जा राजधानी वाला सीधी जिला के इस्तान पर अब खिताब किसको मिल गया देखिए पिछले प्रस्टमी में आपको बता चुका हूँ एक्चुली में पहले क्या सीधी में ही सिंग्रोली आता था सिंग्रोली जो एक तहसीर था सीधी जिले का ठीके नदो पहले ये खिताब सीधी जिले के पास में था क्योंकि सीधी के इच्छेतर में ही सिंग्रोली पड़ता था लेकिन जब 2008 में सिंग्रोली को अलग कर दिया ग अगला प्रस्णा आ गया निमलिखित जल विद्यूत केंद्रों तता उनकी उत्पादन चमता के हिसाब से इनको सिमुलित करना है कि कौन सा सही है और कौन सा गलत है तो इसमें से सही कौन से है और कौन सा गलत है इसमें तो यह आपके सामने सारे विकल्प दिये हैं इसमें से क उत्पादन 435 है या पिर महिस्वर जल विद्यूत के अंदर जिसका उत्पादन 450 मेगावाट है या बर्गी जल विद्यूत के अंदर इसका उत्पादन ना कि 99 मेगावाट यह आपको क्लियर होना चाहिए क्योंकि कितने मेगावाट का उत्पादन कौन सा विद्यूत के अंदर कर रहा है यह कॉर्शन जरूर बनते हैं तो इस कारण से यह जो ऑप्शन है यह इसका गलत है यह सही समयलित नहीं है तो इसका आंसर यह है बाकि यह सा यह जितनी भी नदी है किस नदी पर कौन सी जल विद्यूत योजना चल रही है इसके वारे में जानकारी होना बहुत जरूरी है और किस छेत्र में है ये कोटा राजिस्तान में इस्तित है और चम्मल नदी पर तीन परयोजना चलने है जो कि मैंने आपको पिछली प्रस्ट में आपको बता दिया है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रस्ट आ गया रेहांद जल बद्युत परय में थे कहां पर है देवलोन पीपरी पुनासा या सिवनी तो इसका जो सही विकल्प है वो कौन सा है विच्वन इस दा करेक्ट आंसा देखिए वो है पीपरी पीपरी में इस्तित है ये और पीपरी कहां पर है ये ये पीपरी जो है मद्द प्रदेश और उत्तर प्रदेश के बिलकुल Border पर लगा हुआ है और यह मद्दप्रदेश और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है ध्यान रखेगा जो पीपरी है यहां पर जो जल्विद्वोद परियोजना पर पर पर, पर यहां पर बनाए गई है, पर यह संचालित पर पर में पर इन्दीरे समारण box entered साथ में ये सिवनी में जल विद्यूत परयोजना संचालित की जाती है जो कहां पर है सिवनी में पैंच नदी पर ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रसन आ गया ओमकारिश्वर जल विद्यूत केंद्र में विद्यूत उत्पादन की छमता कितनी हैं 320, 435, 520 या फिर 1000 मेगावाट तो कितना मेगावाट का उत्पादन कर रहा है ओमकारिश्वर ये कर रहा है 520 मेगावाट जल विद्यूत उत्पादन कर रहा है ठीक है ये क्लियर होना चाहिए और ओमकारिश्वर कहां पर है ये ये है खंडवा में मैं आपको बता चुका हू ये खंडवा में कहां पर है ये पुनासा में ठीक है ना ये clear होना चाहिए आपको one of the very important fact ये बिलकुल सही clear होना चाहिए ये ठीक है ना this is the correct answer पुनासा अलग है actually ओमकरिसवर अलग है और पुनासा अलग है पुनासा में जो है वो इंदरा सागर जल विद्यूत केंदर है तो वाला जो इंदरा सागर जल विद्यूत केंदर है वहाँ पर 1000 मेगावाट का विद्यूत उत्पादन किया जा रहा है ठीक है ना ये पुनासा है और ये ओमकरिसवर है और दोनों ही ये खंडवा में ही इस्तेत है clear हो गया चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रसना आ गया म मद्रदेश का सबसे पहला पवन उर्जा सयंत्र लगा गया गया था और ऑगदर्यूत और ये कहां पर है ये देवास जो देवास जिला है वहां पर इसीतित señor मुद्वास किसके अंतरगत आता है ये ऊज्जयन संभाग के अंतर आता है और जिबा बहारू यहां पर चेत्र है यह दोनों जिले भी उसके अंतरगरत आते हैं ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रासना आ गया निम्न परियोजना निजी छेत्र को सोपी गई यानि कि प्राइवेट है वो परियोजना तो कौन सी है महेश्वर है उंकारिश्वर है अमरकंटक है इन में से कोई नहीं तो इसका जो सही विकल्प है वो है महेश्वर जो महेश्वर जल विद्यूत परियोजना है यह नीजी हातों में है नीजी प्राइवेट जो कंपनी है वो इसको ऑपरेट कर रही है इसके अलावा एक और विद्यूत परियोजना है जो की नीजी हातों में है वो ह सबसे अधिक जो ताप जो विद्यूत आपूर्ती वो विंद्याचल से नहीं होती है यानि कि ये इसका सही है मद्य प्रदेश में जो विद्यूत आपूर्ती होती है वो सत्पुड़ा जल विद्यूत के अंदर होता है सत्पुड़ा ताप विद्यूत के अंदर जो सत्पुड़ा के हैं उससे आपूर्ती की जाती है मद्य प्रदेश में ना कि वि बाकि ये तीनों के तीनों जो दोनों पॉइंट उपर के दिये हैं विल्कुल सही है याने की सारवधिक पवंचक्कियां इंदोर में स्तापित हैं और खरगोन में जो हाइड्रेम पंप है वो सारवधिक लोगप्री हैं ठीक है चलिए आगे पढ़ते हैं आगला प्रसना आ ग सांचि Professor की दूद कातब्स के आजाता हैं वहां में सबसे बड़ा सबसे बड़ा transit के सोरूजा का सेंटरियां इस सबसे बाएड़ हो शायां इसकी जो शमता है रहा पाने सबसे यहां पर सबसे बढ़ते हैं आपको विद्यूद्धी करण हो चुका है अनि कि मद्धप्रदेश का जो पूरा छेतर है उसमें विद्यूद्धी करण कितना रह गया और कितना complete हो चुका है यह option है आपके सामने 85%, 95%, 97% या 99% तो इसका सही विकल्प है 97% पूरा मद्प्रदेश में विद्यूद्ध करण किया जा चुका है जिसमें कि गाउँ छेतर में ही सिर्फ 3% सहिस रह गया है बाकी सहरी करण में पूरा 100% विद्यूद्धी करण हो चुका है ठीक है तो this is the correct answer अगला प्रसना आगया मद्प्रदेश में विद्यूद्ध प्रदाय अधिनियम कब लागू किया गया दिसम्बर 1945, सितम्बर 1948, सितम्बर 1950 या सितम्बर 1952 तो इसका जो सही विकल्प है वो है देखे यह तो अदिनियम लाग हुआ लेकिन विद्धूस अपना इसके पहले हो गयी थी 1945 में जो स्वतंत्र विद्धूस अपना 25 में कर दी गए थी लेकिन मद्रर प्रदेश में जो विद्यूत उत्पादन है वो बहुत पहले चालो हो गया था जैसे कि आपको पता है 1905 में ही विद्यूत उत्पादन चालो हो गया था और सबसे पहला ताव विद्यूत के अंदर चांदनी ताव विद्यूत के अंदर कब स्तापित हुआ था वो मैंने आपको सबसे पहले प्रस्ट में बताया था 1924 में ही यहां पर विद्यूत के इंदर स्थापित कर दिया गया था और विद्यूत का उत्पादन 1905 में चालू हो गया था ठीक है और 1945 में विद्यूत विवाग यहां पर स्थापित हुआ था लेकिन जो अधिनियम चालू लगू हुआ विद्यूत स निगम की स्थापना कब की गई थी आ बा सा या दा तो इसका जो सही विकल्प है वो है 1982 1982 में मद्द प्रदेश में उर्जा विकास निगम की स्थापना की गई थी और ये उर्जा विकास निगम की स्थापना जो 1956 जब मद्द प्रदेश का गठन किया गया था तो उसका जो अ अगला प्रसन आगया ग्रामीन विद्धिकरण निगम की स्थापना की गई थी? तो इसका सई विकल्प है 1962 में ग्रामीन विद्धिकरण निगम की स्थापना की गई थी? This is the correct answer, ठीक है? अगला प्रसन आगया मद्रप्रदेश का सबसे बड़ा सौरे उर्जा सैंत्र कहां पर है? ये पुराना कर्शन है अभी जो सबसे बड़ा जो सौर उर्जा सैंत्र है वो कहां पर लग गया है? वो लग गया है रीवा में लेकिन रीवा से पहले जो सबसे बड़ा सूर और जायंत्र था वो कहां पे था तो वो था होसंगाबाद इटार सी में ठीके न तो अगर इस कॉर्ष्चन का आंसर होगा तो वो रीवा होगा भी लेटरस्ट में रीवा में इस्तित है लेकिन इस से रिवा से पहले ये इटार से में इस दित्त था, ठीक है नखी लेटिस्ट में अभी मोदीजी ने इसका उधिखाटन किया, इस सोर ऊरजा सैयंत्र का जो की विष्व का सबसे, विष्व का भारत का सबसे बड़ा के सकते हैं, विष्व का नहीं है, बारत का सबसे बड़ा सोर उर्जा सैंत्र है जो की रीवा में स्थापित किया गया है ठीक है अगला प्रसन आ गया मद्ध प्रदेश में एक मात्र गैस आधारित विद्यूत ग्रह भांडेर में जो विद्यूत उत्पादन किया जा रहा है उसमें कितनी कितनी विद्यूत की उत्पादन किया रही कितनी चमता है उसकी, 150 या फिर 250 मेगावाट या 300 मेगावाट या फिर 400 तो इसका जो 300 मेगावाट है ये बिल्कुल सही है, 300 मेगावाट की यहाँ पर विद्धूत उत्पादन किया जा रहा है, जो भांडेर में, भांडेर कहां पर है ये, ये मैंने पिछले प्रस्ण में बता दिय आपको दतिया में इस्तित है ये, ठीक है ना भांडेर तहसील में, अगला प्रसन आ गया, राणा, प्रताप, सागर, जल विद्धूत के अंदर, में उत्पादित, जल विद्धूत में से मद्ध प्रदेश को कितनी मेगावाट विजली प्राप्त होती है, आ, बा, सा, या और ये कहां पर है, राणा-सागर, ये है, कोटा में, ये आपको पता होना चाहिए, कोटा में इस्तित है, और ये मद्ध प्रदेश और राजिस्तान की संयुक्त परिवजना है, जो की 50-50% यानि की इक्वल सेरिंग की परिवजना है, यानि की इस मेंसे 86 मेगावाट विज पादित की जाती है राणा सागर में ठीक है अगला प्रसना आ गया मद्द प्रदेश के किस इस्तान पर 500 मेगावाट की जो बिजली चमता है उसका यूनिट का प्रारंब किया गया है कौन सा है वो उमरिया बांदवगर बेड़न या फिर बीर सिंगपूर तो इसका जो सही प की ताप विद्यूत केंद रहे यहां पर ठीक है न जहां पर की 500 मेगावाट की नई यूनिट का सिरुवात की गई है ठीक है तो यह थे टोटल 25 कॉस्टेंस जो कि मैंने आपके सामने मद्द प्रदेश जीके के विद्यूत विद्यूत जो उत्पादन के टॉपिक है उस प कितना है यह मैंने आपको बताया वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट आपके बहुत उपयोगी है कमेंट जरूर करें मेरे वीडियो पर साथी साथ वीडियो को लाइक जरूर करें अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक बटन जरूर दबा है साथ में वीडियो को ज्यादा से ज़्यादा वो भी इसको शेयर करें और लगातार मेरी इस सीरी से जुड़े रहे हैं मेरा चैनल स्टडी कॉंसेट आप सब्सक्राइब कर लें मेरे वीडियो के मादम से आप कर सकें तो इसी के साथ मैं अपना ये जी के का वीडियो मैं खताब करता हूँ अगला वीडियो कल आपको फिर मिलने वाला है लगातार ट्यून रखी है मेरा स्टडी कॉंसेट चैनल और देखते रहे हैं वो सारे वीडियो जो कि आप से मिस हो ग पर ट्यून अपना रहे हैं वे जी याला में थी हैं बड़ता स्टड बड़तार समय एली में अवोतार समय को इंगना है ये जी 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 और देखते विजिदार के लो गोड़तार समय कि रहे हैं वे में हैं